Good morning students my name is Priya मैं आपकी हिंदी की टीचर फ़र्स्ट क्लास की। बच्चों, आज हम व्याकरण की बुक में से लेसन नंबर फ़र्स्ट कर रहे हैं, वर्ण। बोलते समय मुँह से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं। बच्चों, जब हम बोलते हैं तो हमारे मुख से कुछ ध्वनियाँ, कुछ आवाज़ें निकलती हैं। ये ध्वनियाँ जब लिखी जाती हैं तो वर्ण कहलाती हैं। बच्चों, जब हम इसे लिखते हैं तो ये क्या कहलाती हैं? वर्ण। वर्णों के दो भेद हैं। वर्णों के कितने भेद हैं बच्चों? दो। स्वर और व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं? यहाँ देखेंगे स्वर। आ आ, इ ई, उ ऊ, ऋषि, ए ए, ओ ओ, अंग, आहा, चंद्रबिंदु। दोबारा से देखेंगे। आ आ, इ ई, उ ऊ, ऋषि, ए ए, ओ ओ, अंग, आहा, चंद्रबिंदु। ये सब क्या है हमारे बच्चों? स्वर। अब देखेंगे व्यंजन। ये हैं बच्चों हमारे व्यंजन। व्यंजन कौन से होते हैं? क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श, स, ह, श, त्र, ज्ञ, श। ये हमारे क्या हैं बच्चों? व्यंजन। तो आपको बताया मैंने, इसे व्यंजन बोलते हैं क से ज्ञ तक। क से ज्ञ तक क्या होते हैं हमारे व्यंजन। और स्वर हमारे कहाँ से होते हैं? अ से अंग तक। अ से अंग तक हमारे क्या होते हैं? स्वर। नेक्स्ट पेज पे देखेंगे बुक वर्क। नीचे दिए गए चित्रों के नाम बोलो, उनके शुरू की ध्वनियों वाले वर्णों पर सही का निशान लगाओ। देखो फ़र्स्ट क्या बना है? पतंग। तो पतंग कहाँ से शुरू होती है? प से। प से पतंग। तो प कहाँ पर है? ये रहा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? राइट का निशान आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारा शलगम। श किससे स्टार्ट होता है ये बच्चों? श से। तो यहाँ पर आ जाएगा राइट का निशान। मटर। म से मटर। तो म यहाँ पर है तो म पे राइट का निशान। ब से बत्तख। तो ब पर राइट का निशान। नीचे लिखे वर्णों में व्यंजनों को छांटकर उनमें रंग भरो। बच्चों, इसमें रंग भरने हैं, पर जो हमारे व्यंजन है, व्यंजन कहाँ से कहाँ तक होते हैं? क से ज्ञ तक। तो यहाँ देखेंगे, क क हमारा व्यंजन है तो इसमें कलर आ जाएगा, कलर भरेंगे। अभी मैं पेंसिल से कर रही कर रही हूँ। ज ज क्या है हमारा? व्यंजन तो इसमें कलर करेंगे। ए ए क्या है हमारा? स्वर है तो इसमें कलर नहीं होगा। न न क्या है हमारा? व्यंजन तो इसमें भी हम कलर करेंगे। अ अ है स्वर तो इसमें नहीं करेंगे। त त है व्यंजन तो इसमें कलर करेंगे।
थ थ भी व्यंजन है, इसमें भी कलर करेंगे। म म भी व्यंजन है, इसमें भी हम कलर करेंगे। च च भी व्यंजन है। ई ई व्यंजन नहीं है, ई क्या है हमारा स्वर, तो इसमें कलर नहीं करेंगे। The the में भी कलर करेंगे, ये भी हमारा व्यंजन है। ट में कलर करेंगे, ये भी व्यंजन है। ओ ओ में कलर नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा क्या है, स्वर। स स में कलर करेंगे, ये है व्यंजन। अंग अंग में कलर नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा स्वर है। ए ए भी हमारा स्वर है, इसमें भी कलर नहीं होगा। ओनली इस लाइन में किसमें कलर होगा, स में। ल ल हमारा क्या है, व्यंजन, तो इसमें हम कलर कर देंगे। ह ह क्या है हमारा, व्यंजन, इसमें भी कलर होगा। ठ ठ में क्या है, यह भी हमारा व्यंजन है, इसमें भी कलर करेंगे। और ख ख में भी कलर करेंगे हम क्योंकि ये भी हमारा व्यंजन है। ब ब में कलर करेंगे, ये भी व्यंजन है। ब, य, ड, ग। नेक्स्ट लाइन में देखेंगे आ आ में कलर नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा स्वर है, हमें व्यंजन में कलर करना है। तो र र हमारा व्यंजन है तो व्यंजन में कलर कर देंगे। ओ ओ में भी कलर नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा स्वर है और उ भी हमारा स्वर है। तो आपने देखा जो भी हमारे व्यंजन है हमने उसमें कलर करा है, ऐसे ही आप भी कलर करेंगे। नेक्स्ट देखेंगे, नीचे चित्रों और उनके नामों का वर्ण दिया गया है और उनका सही मिलान करो। मिलान करना है बच्चों, क क से क्या होता है, कबूतर, तो क से कबूतर। ट ट से टमाटर। उ उ से उल्लू। छ से छाता। ड से डमरू। ये आपको मैचिंग करने हैं। फोर्थ नंबर पे हमारा वर्णमाला के अनुसार अगला वर्ण लिखो। तो देखो बच्चों यहाँ पे ग दे रखा है, तो ग से अगला वर्ण कौन सा होगा हमारा, ग से गमला, घ से घर। ग से गमला, घ से घर। छ से छतरी, ज से जहाज। छ से छतरी, ज से जहाज। ट से टमाटर, ठ से ठठेरा। ट से टमाटर, ठ से ठठेरा। त से तरबूज, थ से थर्मस। त से तरबूज, थ से थर्मस। ध से धनुष, न से नल। ध से धनुष के बाद क्या आएगा, न से नल। ब से बकरी, भ से भालू। ब से बकरी, भ से भालू। ल से लट्टू, व से वक। ल से लट्टू, व से वक। स से सपेरा, ह से हाथी। स से सपेरा, ह से हाथी। नेक्स्ट देखेंगे आप, वर्णमाला के अनुसार पहला वर्ण लिखो। बच्चों ये आपका होमवर्क है, ये आप काम अपने आप करेंगे।
हमारा ये लेसन कंप्लीट हो जाएगा फिर। और ये काम सिर्फ़ आपको बुक में करना है, कॉपी में नहीं करना। ये काम आप कॉपी में नहीं करेंगे, ओनली बुक में करेंगे। Thank you.